देखो मैंने देखा है सांप लोगों को डस देते हैं, पेटी बना देते हैं। ये चीज मैं पहली बार देख रहा हूं कि यार लगभग एक बंदे को रुला डाला। आप सोच सकते हो कितने ज्यादा सांप होंगे यहाँ पे। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े intense PUBG mobile game play video में। अब इस मैच को खेल के यार आखिर में मुझे ऐसा लग रहा था कि ये क्लासिक नहीं, ये एक Tournament चल रहा है। बंदे इतना खतरनाक और इतना सेफ खेल लेते कि क्या ही बताऊं। और इस मैच में सांप का चक्कर मौत से टक्कर कुछ ज्यादा ही दबा के होता है। खैर वो सारे सीन थोड़ा आगे जाके होंगे, लेकिन फिलहाल यार मिलिट्री एरिया रखे हैं। अब यहां उतरते ही मुझे छत पे टोमी गन मिल जाती है और दो बंदे नॉक भी कर चुका हूं।
चल।
अब यहां पे मैं तीन बंदों को पेल चुका हूं, दो की पेटी भी बन चुकी है, तीसरे की भी बना देंगे, लेकिन इनका एक चौथा बंदा बिल्कुल गायब है। अब वो बंदा मेरे को बहुत परेशानी देगा। खैर जो भी हो, फिलहाल मैं रिलोड वगैरह करता हूँ। तीन किल मिल ही चुकी है और आगे वाले बिल्डिंग से भी यार फुट स्टेप दबा के आ रहे थे। इसका मतलब दूसरी टीम के कम से कम दो ढाई बंदे इधर बैठे पड़े हैं। अब मैं आया तो इन्हें पेलने के लिए ही था, लेकिन यार हेलमेट वेस्ट भी मिल गई तो बढ़िया ही है। अब गेम के शुरुआत में ही यार इन लोगों पे इतनी सारी गोलियां पड़ी है कि ये दरवाजे तोड़ रहे हैं। मैं यहाँ पे था भी नहीं, मैंने बस दरवाजा खोला, भाई ने दरवाजे को ही उड़ा दिया। मतलब यार गोलियों की कमी बिल्कुल भी नहीं है इधर पे। अब ये लोग गोलियां यहाँ पे दरवाजे फाड़ के ऊपर की तरफ भाग लेते हैं और ऊपर जाके कमरों में घुस जाते हैं छुपके। अब चौड़ चौड़ में इन लोगों ने दरवाजा तोड़ा था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी दरवाजा तोड़ूं, और उसी चक्कर में बंदा चपेट में आ गया। और अब इन लोगों के टीममेट किधर बैठे पड़े हैं किसी को नहीं पता। यार ये चीज मैं समझ नहीं पाता, बंदे squad खेलते हैं, दो बंदे मिल्टी रही, दो बंदे झरकी पहुंचे होते हैं। खैर जो भी हो, इन पे लूट दबा के पड़ी होती है। यार गोली दरवाजे पे बर्बाद कर रहे थे, लूट तो दबा के ही होगी। उसके बाद मैं इधर पीछे की तरफ आता हूँ, बॉट फायर दे दिया, सब कुछ दे दिया, कोई सामने आके नहीं दिया। उसके बाद यार दिल टूट जाता है, मतलब इतनी कम किल मिली है, क्या होगा जिंदगी में। और यार इस मैच में मैं बंदे ढूंढ ढूंढ के बहुत परेशान हो जाऊंगा। देखो यार आगे सब कुछ देखने को मिलेगा। खैर इसके बाद मैं वापस आ रहा होता हूं ये सोच के कि गाड़ी लेके निकलता हूं रस करने, और जाते जाते मुझे एक बंदा मिल जाता है।
अब ये अकेला बंदा उसी टीम का बंदा है जिसके उतरते ही मैं तीन बंदे पेल चुका था, है ना। तो वो तीन बंदे मैंने पेल दिए, लेकिन उनका बदला लेने भाई यहाँ पे बैठे पड़े हैं। मतलब कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, हर जगह देख लिया, तब जाके फायर कर रहा है बंदा जब मैं ओपन से भग के आ रहा हूं। अब देखो मुझे ज्यादा दिक्कत नहीं है क्योंकि यार बंदा फाइट लेना चाहता है, गोलियां चला रहा है। तो हमारे भाई छत में बैठे हैं तो यार हम भी छत पे ही पहुंच जाते हैं। और इस बात को लेके मैं बहुत गलत था, जो मैं ये सोच रहा था ना कि यार बंदा आखिरकार जाके फाइट लेगा, भग के थक चुका है वो, लेकिन नहीं यार हमारे भाई में अभी बहुत जोश बाकी है। अब देखो जब कैंपिंग का सीन ये होता है, ये तब तक गोली चलाते हैं जब तक पेटी ना बने। वैसे मैं भी यही चीज करता हूं, लेकिन यार हम घुस के पेलते हैं, लेकिन ये लोग घुसे रहते हैं और जब कोई और घुसे तब उसको पेल देते हैं ये लोग। तो यार अब हर एक कमरा कमरा चेक करना पड़ेगा क्योंकि भाई ने फुटी स्टेप देना बिल्कुल बंद कर दिया है। मतलब तेजी में बंदा नीचे कूदा, उसके बाद न जाने कहां पे कैंप बिछा दिया। तो मैं ऊपर धीरे धीरे करके देख रहा हूं तो यार डर बहुत लग रहा होता है, लेकिन आखिरकार पता चल जाता है बंदा बैठा किधर है।
चला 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 रेडी। कैसे?
अब मैंने सोचा था यार बंदे को मजाक में मस्ती में पेलूंगा, भाई पे वैसे भी डीपी थी, जैसी रिलोड पे जाएगी मैं अंदर घुस जाऊंगा, लेकिन पता चलता है यार मजाक उस बंदे ने मेरा ही बना दिया। मतलब कैसे बेवकूफों की तरह ठिला मैं, बाहर खड़ा हूं, बंदा मेरे को देख रहा है, मुझे लगा यार कवर के पीछे हूंगा मैं, लेकिन नहीं, भाई ने पेट पूट में गोली पेल दी। अब इस मैच में बाकी बंदे ढूंढने के लिए मैं इतना तड़पा हूं ना कि क्या ही बताऊं। वहां से बाइक ली, मैं आया सीधा यहां पोचंकी पे। पोचंकी खाली होता है बिल्कुल। पोचंकी के बाद ये सस्ते घरों पे गया क्योंकि यार कैंपिंग कहीं पे भी हो सकती है। ये घर भी बिल्कुल बिल्कुल खाली होते हैं। मैंने बोला कोई नहीं यार गटका चलते हैं, गटका में पक्का बंदे मिलेंगे। गटका आया, गटका खाली बिल्कुल। मैंने बोला ठीक है यार कोई नहीं, गटका आ चुके हैं तो जॉर्ज भी ले चले जाते हैं। जॉर्ज में भी एक बंदा क्या बोर्ड तक नहीं मिलता, एक बोर्ड तक नहीं मिलता मेरे को। और यार रोजोक मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि वो जगह मेरे ख्याल से जोन से बहुत बाहर थी। खैर उसके बाद मैं हार मान चुका होता हूँ, मैं बोलता हूँ यार जो होगा देखा जाएगा। और मैं सही बता रहा हूँ, मुझे कहीं से भी नहीं लग रहा था कि इस मैच में इतने सारे किल होंगे, और इतने सारे किल इसलिए होंगे क्योंकि यार हर एक बंदा इसमें सेफ खेल रहा होता है। लेकिन तुम्हारा भाई ढीठ है, सेफ के नाम पे मैं कद्दू कुछ नहीं खेलूंगा, हर एक बंदे को घुस घुस के पेलेंगे, चाहे वो सांप ही क्यों ना बनाओ।
यहीं पे है यार।
अब इस गोली की आवाज सुन के मुझे जो खुशी हुई ना यार, वो हद से ज्यादा अलग लेवल पे थी। और इस मैच में मैंने कम से कम 15 मिनट सिर्फ और सिर्फ गाड़ी चलाई है, बगैर किसी बंदे को ढूंढे, बगैर कुछ करे, सिर्फ पेट्रोल बर्बाद किया है। अब आखिरकार बंदे मिले तो यार घुस के पेलेंगे।
भाई ले कवर में भाई मार ले कवर में पीछे आके मार ले मार ले।
और इधर पे तीन तीन बंदे बैठे होते हैं और इन तीन बंदों को पेलने के बाद ना हमारे किल की गाड़ी बिल्कुल भी नहीं रुकती। मतलब बहुत छोटा हो चुका है जोन यार, काफी छोटा हो चुका है, बीच में कोई भी लड़ाई नहीं हुई। लेकिन अब जब लड़ाई शुरू हो चुकी है यार, ये खत्म होने का नाम नहीं लेगी। जब तक चिकन नहीं होता यार तब तक लड़ाई चलती रहेगी। और अगर आपने देखा होगा तो कोई ऊपर से कार 98 भी पटका रहा था। और इस मैच में मैं किल के लिए किसी भी हद तक जा सकता हूं, तो टेंशन मत लो यार, उनको भी घुस के पेलेंगे। जा ही रहा हूं यार, थोड़ा लूट लेता हूं फिर चल के पेलते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं जाऊं और पेटियां बनाऊं, दैट बैट बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बेट, जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स खेल सकते हो। इसमें इसमें कई सारे मिनी गेम्स होते हैं, साथ ही साथ आप इसमें क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर ई स्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको 100% बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इससे पैसे विड्रॉ करना भी बहुत आसान है, पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे, सब कुछ है इसमें। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और इन खार 98 वाले बंदों को पेलने के बाद यार मेरा किल का लालच थोड़ा सा थोड़ा सा कम होता है। मैं देखता हूं यार 11 किल हो चुके हैं, मैं बोलता हूं थोड़ा सा तमीज से रस करेंगे, लेकिन उतने में ही अब मैं बिल्कुल बिल्कुल चाहता था कि यार मैं थोड़ा तमीज से खेलूं, क्या पता हो जाए बढ़िया किल, लेकिन इस चीज के बाद ना मैं बोलता हूं तमीज गया कद्दू लेने, बंदा चाहे लेटा हो चाहे उल्टा लेटा हो चाहे पेट के बल लेटा हो, कहीं पे भी सांप बनाओ, हर एक बंदे को रस करके पेलेंगे, घुस के पेलेंगे। क्योंकि इस टाइम पे यार मेरे को कद्दू फर्क नहीं पड़ता मैं जीतूं या ना जीतूं। इस टाइम पे मेरे को बस इतना है कि यार रस करना है और पेलना है बंदों को। अब हमारे वो भाई डीपी बहुत बढ़िया चला रहे थे, है ना, मतलब एक आध गोली मारी भैया मेरी पेटी बना सकता था बंदा, लेकिन यार A W M A W M होती है। मेरे जैसे सस्ते स्नाइपर भी अगर गलती से पेल दे एक हेडशॉट, बंदा तो भी नॉक हो जाता है। तो बंदा नॉक हो चुका है और आपको पता है क्या करने वाला हूं मैं। गाड़ी ठोकी, चार बंदे हो चौदह बंदे हो, घुस के पेलना है। चार बंदे भी नहीं होते, कम ही बंदे होते हैं। लेकिन यार जब रस करने की लालच होती है ना, जब किल की लालच होती है, तब बंदा एक हो चाहे आधा, घुस के मारना ही पड़ता है। तो ये लोग रिवाइव वगैरह हो चुके हैं और इन्होंने लगा दी है टीपी भी अपनी, और एक बंदा यहीं पे कूद काद रहा है। तो मैं अपना नेट निकालता हूं और इस कदर पेलता हूं जिससे यार कोई भी चकमा खा जाए, किसी को भी लगेगा मेरे नेट बहुत महंगे हैं। लेकिन आपको पता है क्या होगा। और इसी के साथ ये दोनों डीपी वाले बंदे ठिल जाते हैं। दो ही बंदे बैठे पड़े थे, मुझे नहीं पता ये किसकी टीम के हैं, लेकिन सही है यार, दो किल भी मिल गई, बहुत ही बढ़िया है, कम से कम तेरह किल तो हुई। और देखो ए डब्ल्यू एम की गोलियां बहुत कम बची है मेरे पे, वैसे भी यार ज़्यादा होंगी तो भी मैंने कुछ नहीं उखाड़ना, लेकिन हाँ इस मैच में ए डब्ल्यू एम भी बहुत काम आती है। तो मैं गाड़ी घुमा ही रहा होता हूँ क्योंकि तेरह किल से कद्दू कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होने का तेरह किल से। तो मैं देखता हूँ यार घरों पे तो कोई भी नहीं बैठा है, इसका मतलब यार हर एक बंदा ऊपर पहाड़ियों में जा चुका है, सांप सूप बन चुके हैं। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि यहां से ना एक्सियन बंद ही नहीं होगा भाई, एक्सियन पे एक्सियन तब तक जब तक चिकन ना हो जाए। तो मैं यहाँ गाड़ी रोकता हूँ और आगे बंदे देखता हूँ।
बग्गी है नौका बग्गी है।
अब आगे पे दो तीन बंदे अभी भी जिंदा हैं, मुझे तमीज से काम लेना चाहिए, लेकिन मैं क्या करता हूं बिल्कुल उल्टा करता हूं, गाड़ी पे बैठता हूं और मुंह पे ले जाऊंगा गाड़ी उनके।
और इसी के साथ अपने को तीन किल और मिल जाते हैं। अब देखो ऊजी बहुत ही खतरनाक गन है, मैं भी मानता हूं, लेकिन यार गाड़ी वाले बंदों पे ऊजी चलाओगे तो शायद ही कुछ उखड़ेगा। या तो आपका एम बहुत ही खतरनाक होना चाहिए कि यार चार गोली चलाई, चार में से पांच सर पे लग जाए, लेकिन यहां पे ऐसा कद्दू कुछ नहीं होता। तीन बंदे ठिल चुके हैं, लेकिन आगे ना एक्शन अभी भी पूरे जोर शोर से चल रहा है, दबा के गोलियां चल रही है आगे। और नीचे से एक बंदा भगते हुए भी आ रहा होता है, तो यार एक किल एक किल होती है, एक किल भी बहुत मायने रखती है, तो उसे पकड़ा मैंने पहले।
इस पत्थर के पास है।
Enemies ahead!
अब देखो सीन क्या है यार, मेरे सत्रह किल हो ही चुके हैं। अगर मैं तमीज से भी खेलूंगा, थोड़ा सेफ भी खेलूंगा तो भी ठीक ठाक किल हो जाएंगे। लेकिन जैसा कि मैंने बोला यार, पूरे मैच भर में कद्दू कुछ नहीं हुआ, इसलिए यार अभी नहीं पेला तो कब पेलेंगे बंदों को। तो मैं उठाता हूं गाड़ी और आगे जाने की पूरी चाहत है मेरी, लेकिन किल भी चुरानी है। और यार चाहे मैं कितनी कोशिश कर लूं सेफ खेलने की, लेकिन यार ये जो गोलियों की आवाज आ रही है ना, इसे सुन के मेरे से बिल्कुल रुका नहीं जा रहा। तो यार तैयार हो जाओ, क्योंकि सांप का चक्कर मौत से टक्कर दबा के होने वाला है।
यही तो सांप बने हैं नुबड़े। एक यहीं पे है मेरे सामने पे लेटा हुआ है यार ये नहीं
और यार लोगों के साथ ग्लिच भी खतरनाक वाले होते हैं। उस बंदे ने मेरे मुंह के सामने कम से कम पाँच सौ गोली चला दी एम फोर से, पाँच सौ गोली। यहाँ पे हम तीस चालीस गोली चला के चुप बैठ जाते हैं, यार वो सांप भी बना पड़ा है और गोली चलाए जा रहा है। ऐसे ग्लिच मेरे साथ क्यों नहीं होते? खैर जो भी हो, मेरे ख्याल से उसका नेट धोखा दे गया और पेटी बनी चुकी है और अपन चालीस गोली से काम चला लेंगे। और यहाँ पे हर एक बंदा, हर एक बंदा लगभग सांप बन रखा होता है। तो मैं थोड़ा पीछे की तरफ आता हूँ।
पैरों मार रहा है।
और यार मेरे से स्नाइपर लॉन्ग रेंज में तो कद्दू भी नहीं चलती, लेकिन यहाँ जब मुंह के सामने बंदा लेटा है तब मैं स्नाइपर से ठीक सर पे गोली पेल रहा हूं। तो भाई लोग यार इस गलती से हेडशॉट के लिए लाइक के बटन को ठोका पीटी करके नीला टैप करना मत भूलना। पता नहीं यार इस मैच में मैं कुछ ज्यादा ही जोश में आ गया था। वैसे जोश में आके कभी बेहोशी भी हो जाती है, लेकिन इस मैच में ऐसा कुछ भी नहीं होता। और जैसा कि मैं बोल ही रहा था यार हेडशॉट लगता नहीं, वैसे उसका सिर्फ पाँव दिख रहा होता है, लेकिन यार सर दिखता तो कौन सा मैं कुछ उखाड़ लेता।
पैर ही भाई इस पेड़ के पास। वाह भाई इस पेड़ के ऊपर भी एक एक ऊपर से लेटा हुआ है। हाँ गाड़ी से आया।
अब यहाँ ऊपर की साइड आके यार मैं न जाने कितने बंदे पेल चुका हूँ, कितने बंदों को हेडशॉट पेला, कितनों को लेटते हुए पेला, उसके बाद भी बंदे खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। मतलब ऐसा लग रहा था यार ये एक tournament चल रहा है, ऐसा भी नहीं कि कोई सस्ते वाला नहीं यार, लाखों रुपए लगे पड़े हैं लोगों के। खैर हम तो फिर भी बदतमीजी से ही रस कर रहे हैं। दो बंदों को पेल दिया, एक और बाकी है ऊपर।
अभी और पता नहीं और कहाँ है।
और यहाँ पे सांप बनने के साथ साथ लोग नेट का भी प्रयोग कर रहे हैं, उपयोग होता है शायद, उपयोग कर रहे हैं। ऊपर भी बंदा लेटा है और दिख जाता है मुझे।
गाड़ी लेने जा रहा है। ये भाई लेफ्ट कितने सांप है भाई कितने सांप है मैं क्या परेशान हो गया भाई। लेफ्ट वेस्ट ही नहीं है अब तो।
अब यहाँ पे मेरा टीममेट यार लगभग रो पड़ता है सांपों की वजह से। देखो मैंने देखा है सांप लोगों को डस देते हैं, पेटी बना देते हैं। ये चीज मैं पहली बार देख रहा हूं कि यार लगभग एक बंदे को रुला डाला। आप सोच सकते हो कितने ज्यादा सांप होंगे यहाँ पे। बंदा रोने को आया यार, बहुत गलत होता है ये, लेकिन आखिरकार जाके सारे सांप ठिल जाते हैं। और अगर आप में से किसी ने यार गिना है कितने सांप पेले मैंने यहाँ पे, तो यार कमेंट में जरूर बताना, मैं भी तो देखूं कितने सांप थे। और अब एक आखिरी बंदा बाकी होता है, और यार आपको भी पता है, मेरे को भी पता है किधर पे लेटा है वो बंदा। हाँ ये वही बंदा है जो डिरॉप के पीछे लेटा था अपना पांव दिखा के, और इसको पेलेंगे भी पांव पे गोली मार के। और वो बंदा अभी तक उस डिरॉप के पीछे से कहीं पे भी नहीं हिला। मुझे लगा यार सांप है, रेंगते रहते हैं, कहीं और पहुंच गया होगा, लेकिन नहीं, वो बंदा उधर पे ही लेटा पड़ा है बिल्कुल। तो यहाँ पे मैं बूस्ट बूस्ट कर लेता हूँ, क्योंकि जब मैं खेल रहा होता हूँ मुझे पक्का नहीं पता होता बंदा किधर है, लेकिन आखिरकार जाके दिख जाता है वो।
के पीछे लेटा हुआ है। नहीं कर दे।
नेट कर दे।
अब हमारे टीममेट बोलते हैं भैया नेट कर दो, और मेरे पे तीन नेट पड़े होते हैं, क्यों ना कोशिश करके देख लिया जाए।
वो भाई कैसे नहीं मरा?
और यार कैसे नहीं मरा ये तो मैं कभी नहीं समझ पाऊंगा जिंदगी में, कभी नहीं। ठीक है, मतलब तीन नेट फेंक दिए, तीनों डिरॉप के आसपास गिरे। वो सांप वाला बंदा डिरॉप के कभी इधर पार आ रहा है, कभी उस पार जा रहा है, और हर बार नेट से बच जाता है। वैसे मेरे को सौ प्रतिशत पता है वो एक जगह पे रहता ना तो भी मेरे नेट से बच जाता है यार, इतने सस्ते होते हैं मेरे नेट। खैर आखिर में भाई का पाँव दिखता है, मतलब लेटे पड़े होते हैं, पाँव पे दो तीन गोली पेलता हूं और बंदा ठिल जाता है। ए डब्ल्यू एम भी पाँव पे चटकाई थी। और इसी के साथ देखते ही देखते कितने किलो गए, अट्ठाईस किलो जाते हैं। देखो मुझे सही बता रहा हूं, मुझे कहीं से भी नहीं लग रहा था कि अट्ठाईस किल इस मैच में हो पाएंगे, लेकिन क्योंकि आखिरी सर्कल पे इतने ज्यादा बंदे जिंदा थे, हर एक सांप बना पड़ा है और हर किसी को घुस के पेला तो हाँ यार किल हो ही जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के video में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया video देखने के लिए। जाते जाते इस सांपों से भरे गेम प्ले के लिए लाइक पेलना मत भूलना यार, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो subscribe मेरी और भी ऐसे ही डेटा और सस्ते नेट देखने के लिए। और हेडशॉट यार मुझे नहीं पता कैसे लगा, लेकिन मजा टैप आ गया देख के। तो बस भाई लोग यार आज के video में इतना ही। जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।